Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो हम लोग क्या डिस्कस करेंगे? आज के इस वीडियो हम लोग देखेंगे यहाँ पे कि जो age structure है किसी भी पॉपुलेशन की, उसका क्या सिग्निफिकेंस होता है, यानी कि आयु जो संरचना होती है इसको क्यों हम मेजर करते हैं या क्यों जानने की कोशिश करते हैं, इनकी सिग्निफिकेंस क्या है। तो देखो, किसी भी पॉपुलेशन, किसी भी रीजन की जो पॉपुलेशन की कंपोजिशन होती है उसमें बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि पॉपुलेशन पिरामिड निकालते हैं, ऑक्यूपेंसी structure निकालते हैं, रूरल अर्बन पॉपुलेशन के structure निकालते हैं, वैसे ही हमारा age structure भी निकालते हैं। तो age structure एक टाइप की हमारी इंफॉर्मेशन होती है किसी भी पॉपुलेशन की, जिसमें हमें बताती हैं कि किस एज वाले जो लोग हैं उसकी संख्या कितनी है, ठीक है। तो ये हमारे एज जो structure है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट इंडिकेटर है किसी भी पॉपुलेशन की कंपोजिशन की, क्योंकि बहुत सारा इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करता है और गवर्नमेंट को या गवर्नेंस सिस्टम बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, क्योंकि फ्यूचर में पॉपुलेशन हमारी कैसी होंगी, उसके लिए क्या हमें पॉलिसी बनानी चाहिए, इन सब चीज़ों को हमें इन्फॉर्मेशन देती है। तो देख लेते हैं इसकी सिग्निफिकेंस की। देखो, age structure में हमें पता लगता है कि हमारी वर्किंग एज पॉपुलेशन कितनी है। वर्किंग एज पॉपुलेशन 15 से 59 एज ग्रुप को बोलते हैं। इससे हमें यह भी पता चलता है कि सीनियर सिटीजन जो है पॉपुलेशन की कितनी है। 60 ईयर से ओल्ड वाले जो पॉपुलेशन होते हैं वो हमारे सीनियर सिटीजन में आते हैं। यूथफुल पॉपुलेशन कितनी है, 15 से कम जो एज वाले पॉपुलेशन होते हैं वो हमारे यूथफुल पॉपुलेशन होते हैं। तो तीनों ही कैटेगरी age structure से हमें पता चल जाते हैं। अब देखो, हमारी वर्किंग एज पॉपुलेशन यदि ज़्यादा है, ठीक है, यदि लार्जर साइज है वर्किंग एज पॉपुलेशन का, इसका मतलब है कि लोगों को एम्प्लॉयमेंट में ज़रूरत पड़ेगी, और यदि वर्किंग एज पॉपुलेशन का यदि आप यूटिलाइज करना चाहते हैं किसी भी देश में, तो आपको इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ ये सब चीज़ों को ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, जिससे कि लोगों को रोज़गार मिले और उससे हमारी जीडीपी या ओवरऑल कंट्री की ग्रोथ हो। तो ओवरऑल एसेट बनाने के लिए कंट्री को इंडस्ट्रियल या अदर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पे ध्यान देने की ज़रूरत है, यदि हमारा लार्ज साइज ऑफ पॉपुलेशन है, वर्किंग एज पॉपुलेशन है। यदि मान लो हमारे एजिंग पॉपुलेशन है, 15 सीनियर सिटीजन की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रही है, इसका मतलब है गवर्नमेंट की जो खर्चे हैं वो हमारे बढ़ने वाले हैं, एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट का बढ़ने वाला है, क्योंकि पेंशन पे ज़्यादा खर्च होगा, <coughs> सॉरी, उनकी हेल्थ केयर पे ज़्यादा खर्च होगा, ठीक है। तो हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर और पेंशन एक्सपेंडिचर हमारी बढ़ने वाले हैं पॉपुले गवर्नमेंट की, ये हमारा इंडिकेट करता है।
यदि चिल्ड्रेन की संख्या ज़्यादा है, पंद्रह एज ग्रुप से कम है, इसका मतलब है कंट्रीज़ की जो पॉपुलेशन है बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करने वाली है, क्योंकि बच्चे की पॉपुलेशन ज़्यादा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और इसके लिए अभी प्रेजेंटली तो एजुकेशन या अदर जो फैसिलिटीज़ है बच्चे के लिए वो यहाँ पे होना ज़रूरी है, क्योंकि यदि हम पॉपुलेशन को एसेट बनाना चाहते हैं तो। तो age structure हमारा अभी हमारी पॉपुलेशन पॉपुलेशन के लिए कैसी पॉलिसी बनाएंगे, फ्यूचर में क्या हमारी पॉलिसी होंगी, कैसा गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर होने वाला है या इनकम होने वाला है, कंट्रीज़ की ग्रोथ कैसी होगी, इन सब चीज़ों हमारी किससे पता चलती है, पॉपुलेशन की age structure से। तो ये रहा दोस्तों सिग्निफिकेंस ऑफ age structure. तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope जो डिस्कस किए हैं आपको पसंद आए होंगे। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.